बड़ी खबर ये है कि किस तरीके से अब तबहा और बर्बाद होने वाली है पुतिन की सेना और इस साल के अंतक रश्यन सेना की बर्बादी तैय अमेरिकी सेना के पूर्व जनरल की तरफ से संसनी खेज दावा किया गया है और आईए अब आपको दिखाते हैं कि पूर्व अमेरिकी जनरल ने रूस को लेकार और क्या दावे किये हैं इन दावों पर जल्दी से डाल लेते हैं एक नजर जिसमें कहा जा रहा है पुतिन आर्मी टोटल कोलाप्स कर गई है यहां बेन हैजेज पूरों अमेरिकी जनरल हैं वो ये दावा कर रहे हैं रूस की सेना पूरी तरह से तहस नहस होने की कगार पर है दम निकल चुका है पुतिन की सेना का ये वो कहते नजर आ रहे हैं इसी साल के आखिर तक रूस की सेना बिखर जाएगी युद में जीत लॉजिस्टिक और इच्छा शक्ति से मिलती है विल पाउर चाहिए होता है होसला चाहिए होता है जो की नहीं दिख रहा है रूस की सेना ये दोनों ही ची क्योंकि आप देखिए बाकमुत पर पूरी तरह से कब्जा अभी नहीं हुआ है रशिया का जो दावा किया जा रहा था उसकी तरफ से बाकमुत में रूस ने गलत प्लैनिंग की बज़े से हजारों सैनिक गवाएं हैं याद कीजिए इशारों इशारों में वैगनर फोर्स के चीफ प्रिगोशिन ने भी ये दावा किया था